Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको बताऊंगी Black Fungus के बारे में, जिसको कि Mucormycosis कहते हैं। और ये एक दुर्लभ और घातक फंगल संक्रमण है और भारत में ज़्यादातर ये हो रहा है जो कोविड नाइन्टीन से संक्रमित रोगी है उनको हो रहा है। और ये कोई संक्रामक बीमारी नहीं है, फैलने वाली बीमारी नहीं है। और ज़्यादातर ये उन्हीं लोगों में देखी जा रही है जिनके जो इम्यून सिस्टम है थोड़ा लो है और जिन्होंने ज़्यादा लंबे समय तक स्टेरॉयड का उपयोग किया हुआ है, उन लोगों में भी ये ज़्यादातर बीमारी। इसके सिम्टम्स हैं, हेडेक हो रही है, सर दर्द हो रहा है और नेज़ल ब्लॉक और नेज़ल डिस्चार्ज, जैसे कि नाक से छोटे छोटे लाल टुकड़े निकलना या छोटे छोटे काले पिगमेंट्स निकलना, redness, pain, swelling of eye, fatigue, थकान रह रही है, फीवर रह रहा है, लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस मतलब होश नहीं रह रहा है, और टूथेक हो रही है इसमें, दांतों का टूटना, तो ये सब इसके लक्षण हैं। इससे बचने के उपाय ये हैं कि जब भी घर से बाहर निकलें मास्क पहन के निकलें। अगर मिट्टी छू रहे हों खासकर तो अपने हाथ पे ग्लव्स पहन के रखें, अपने आप को ढक कर रखें और अपने आसपास हाइजीन मेंटेन करें, सफाई रखें और अपना ब्लड शुगर लेवल जो है टाइम टू टाइम चेक करवाते रहें, चाहे आपको कोविड हुआ हो चाहे नहीं हुआ हो। अपने आसपास और अपने जो घर में मरीज़ हैं उनके आसपास ज़्यादातर सफाई रखें। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि जो जिनका इम्यून सिस्टम स्ट्रांग है वो इस बीमारी से खुद ही बच जाते हैं। जिनकी इम्यूनिटी स्ट्रांग है उनको ये बीमारी अटैक नहीं कर पा रही है। जिनका इम्यून सिस्टम लो है उनको थोड़ा सा इस बीमारी से ख़तरा है। वैसे ये फैलने वाली बीमारी नहीं है, तो अगर आप थोड़ा सा ध्यान से रहेंगे, थोड़ी सी सावधानी बरतेंगे तो इस बीमारी से आराम से बचा जा सकता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको आज की ये जानकारी अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को सब्सक्राइब करें ताकि आपको आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Till then take care, bye bye. अपना ख्याल रखें, अपने घर वालों का ख्याल रखें।